नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, ये संतों का अनुभव है, संतों का प्रसाद है। अनुभव करने का मुझे भी अवसर मिला है कि जब वाणी मौन होती है तब मन बोलता है, और जब मन मौन होता है तब बुद्धि बोलती है, और जब बुद्धि मौन होती है ना तब आत्मा बोलती है, और जब आत्मा बोलती है तो उस परमात्मा से मिलन होता है। नमो नारायण, नमो नारायण। ये अनुभव है मेरा भाई। अवसर दीजिए इस आत्मा को बोलने का। आत्म तत्व मजबूत होना, और आत्म तत्व मजबूत होता तो चैतन्य ऊर्जा से जुड़ने का परम अवसर प्राप्त होता है। नमो नारायण। 12 साल के बाद देवगुरु बृहस्पति देव मंगल देव की मूलत्रिकोण राशि मेष में प्रवेश करेंगे। इस साल का 2023 का दूसरा बहुत बड़ा परिवर्तन है। 17 जनवरी को शनिदेव ने राशि परिवर्तन किया था। अब 22 अप्रैल को बृहस्पति देव का राशि परिवर्तन हो रहा है और मेष राशि में पहले से ही राहुदेव का संचरण हो रहा है। 22 अप्रैल को राहुदेव और बृहस्पति देव की युति बनेगी। शनिदेव से बृहस्पति देव का त्रिएकादश संबंध बनेगा। मित्रों साथियों, मंगलदेव की मूलत्रिकोण राशि मेष में तीन ग्रहों का अद्भुत संबंध बनेगा, बृहस्पति देव, राहुदेव और दृष्टि संबंध से शनिदेव। इस समय मेष राशि में सूर्यदेव और बुधदेव का संचरण है। बुधदेव 7 जून तक मेष राशि में रहेंगे और सूर्यदेव 15 मई तक मेष राशि में संचरण करेंगे। बुधदेव के प्रभाव से, सूर्यदेव के प्रभाव से, बृहस्पति देव के प्रभाव से, शनिदेव के प्रभाव से क्या प्रभाव रहेगा मेदनी के हिसाब से और ग्रह नक्षत्रों की गणना 12 के 12 राशियों के लिए क्या संकेत दे रही है, इस विषय को लेकर आपके सामने हूं। मित्रों और साथियों, ये जनरल प्रोडक्शन है। आपकी जन्म कुंडली में बृहस्पति देव और राहुदेव की स्थिति क्या है, आपकी जन्म कुंडली में बृहस्पति देव किस राशि में बैठे हैं, किस भाव में विराजमान में है और किस ग्रह से दृष्ट है, फलाफल उस अनुसार कहा जाता है। लेकिन ये जनरल प्रोडक्शन है कि ये जो राशि परिवर्तन है वैदिक ज्योतिष के आधार पर राहुदेव और बृहस्पति देव का मिलन का क्या प्रभाव रहेगा। मित्रों साथियों, विद्वानों का यह भी मत है कि जब बृहस्पति देव और राहु देव का मिलन होता तो गुरु चंडाल योग बनता है। मैं अपना अध्ययन, मेरा अपना शोध, मेरी अपनी साधना मैं आपके सामने रख रहा हूं। न मैंने कभी तर्क किया है, न मुझे वाद विवाद आता, न मैं वाद विवादों में विश्वास करता हूं। सभी विद्वानों को मैं प्रणाम करता हूं। मैं कोई किसी के अनुभव को ललकार नहीं रहा हूं, नहीं मेरा ये शौक है। सबसे क्षमा मांगते हुए जो कुछ भी कहूंगा ये मेरे विचार है, मानो न मानो ये आपकी मर्जी। क्योंकि राहु स्वरभानु सिंहिका का पुत्र और ऋषि कश्यप की संतान, दानव और देवकुल दोनों ही राहु के भीतर विराजमान है भाई। और अमृत यानी समुद्र मंथन की कथा आपको पता है। मैं थोड़ा सा समय ले रहा हूं, यदि नहीं समझ में आता है तो आप फॉरवर्ड कर देना, ये व्यवस्था यूट्यूब पर है, लेकिन आप समझेंगे ना तो बहुत अच्छा लगेगा और चीजें समझ में आएगी। स्वरभानु जो सिंहिका का पुत्र है, दानव कुल से था, ऋषि कश्यप इनके पिता है। जब समुद्र मंथन हुआ तो देवता और दानवों ने दोनों ने मेहनत करी थी। बात को समझने की कोशिश करिएगा। देवता और दानव दोनों मिलकर मंथन किया और अमृत निकला। मैं खाली राहुदेव की स्वभाव को लेकर आपको समझाना चाहता हूं कि राहुदेव को क्यों प्रतिकूल कहा जा रहा है, कारण क्या है भाई। समय वो था और उस समय राहुदेव ने अपनी मेहनत करी, अपना परिश्रम किया और मंथन किया। उस परिश्रम और मेहनत के बल रूप पर वो अमृत पान करना चाहते थे। और देवताओं का यह मत था कि यदि राहु ने अमृत पान कर दिया तो ये सृष्टि में प्रतिकूलता प्रदान करेगा। ये देवताओं का अपना मत था। जो भी हुआ, नारायण ने उनका सिर को काट दिया। जहां अमृत कंठ तक पहुंच चुका था तो सर और धड़ अलग हो गया। तो जो सर है ऊपर वाला हिस्सा ये राहु और नीचे वाला हिस्सा केतु है। अब समझने होगा क्योंकि राहुदेव दानव कुल से भी और साधना में परंपरागत है, साधना में प्रांगत है, वो विद्वान है वो, और ऋषि कश्यप की संतान है। तो राहुदेव अपनी मेहनत नहीं छोड़ेंगे। जो मेहनत वो कर रहे हैं उसका फल उनको चाहिए। तो जिस व्यक्ति भी जन्मकुल में जिस भाव में राहुदेव विराजमान होंगे उस भाव से संबंधित परिणाम उसको चाहिए। ये राहुदेव का कहना है। हाँ, राहुदेव अनऑर्थोडॉक्स है, अनकन्वेंशन है, अनप्रेडिक्टेबल है और बहरूपिया कहते हैं स्वरूप बदलने में, विधाओं का बादशाह है राहुदेव। लेकिन हमारे विद्वानों का यह मत भी रहा है कि राहुदेव जिस राशि में विराजमान होते हैं, जिस भाव में विराजमान होते हैं, उस भाव में विराजमान ग्रह के साथ बैठते उसका गुण ले लेते हैं। तो इस समय राहुदेव बृहस्पति देव के साथ बैठेंगे तो जो उनका शरीर होगा वो बृहस्पति देव का होगा। विचार राहुदेव के, शरीर बृहस्पति देव का है। इन 50, 55, 60 सालों में संतों के चरण में रहा हूं और मैंने पाया है कि राहुदेव, शनिदेव, बृहस्पति देव जो कनेक्शन बन रहा है, कई बार जीवन में बाहर और खुशियां लेकर आता है। बहुत बड़ी योग्यता और बहुत बड़ी विजन का निर्माण होता है। यदि ये योग आपकी कुंडली में केंद्र में बन जाए, बृहस्पति देव केंद्र त्रिकोण के मालिक हो या केंद्र में राहु के साथ आ जाए, त्रिकोण में ऐसी अवस्था बन जाए, तो बहुत अद्भुत योगकारी पोजीशन हो जाती है। इसलिए मेरा निवेदन कि बड़े बड़े शब्दों से भयभीत होने की जरूरत नहीं है। एक व्यक्ति ने परिश्रम किया और वो परिश्रम का फल चाहता है, और फल कैसे मिले, किस प्रकार मिले, वो सारे कार्य राहुदेव करते। इसलिए राहुदेव को कहते हैं बहरूपिया है, षड्यंत्र है। अरे भाई मेहनत कर, जो भी मेहनत करेगा उसका वो फल चाहेगा। इसलिए भ्रमित होने की जरूरत नहीं। राहुदेव और बृहस्पति देव के साथ जो युति संबंध बन रहे हैं, कोई पहाड़ नहीं टूट जाएगा और तुरंत ही गुरु चंडाल योग बन जाएगा, ऐसा कहा जाना भी ठीक नहीं है, क्योंकि डिग्रियों में बहुत अंतर है और ज्यादा देर के लिए बनेगा भी नहीं। आपको डिग्रियों का ज्ञान होना बहुत जरूरी है। और फिर आपके जन्म कुंडली में राहुदेव बृहस्पति देव के साथ किस डिग्री पे विराजमान है, कितना दूर है, यह भी देखना बहुत जरूरी है। इसलिए मेरा निवेदन है कि कोई ऐसा पहाड़ नहीं टूटेगा और आपको भयभीत नहीं होना चाहिए। बृहस्पति देव और राहुदेव के मिलन को जो गुरु चंडाल योग आप कह रहे हैं, उसे इतना भयभीत होने की आवश्यकता नहीं। देवताओं के गुरु है भाई, धर्म के कारक है, विवेक है, ज्ञान है, धन है, वैभव है, समृद्धि है, सुख के कारक है और नवग्रहों में सबसे नैसर्गिक ग्रह शुभ ग्रह है। क्या उनका प्रभाव राहुदेव को प्रभावित नहीं करेगा? राहुदेव की प्रतिकूल परिस्थितियों को बृहस्पति देव यहां कम करेंगे। फिर मूल त्रिकोण राशि है, कोई भी ग्रह देव किसी भी मूल त्रिकोण राशि में उत्तम फल देता है, ये मेरा अपना अनुभव है। दूसरा, शनिदेव और बृहस्पति देव का त्रिएकादश शमन मेरे जीवन की यात्रा का ये सबसे बड़ा निचोड़ है कि जब जब बृहस्पति देव किसी भी रूप में शनिदेव और बृहस्पति देव का संबंध बनता है तो ये गंगा जल की बारिश होती है, यानी मणिकांचन योग होता है। देखना है कि बृहस्पति देव के लिए हम सबको ये बहुत गहरी समझ रखनी होगी कि बृहस्पति देव कहां बैठे हैं, इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट वो किस राशि से गुजरे और किन ग्रहों के साथ है, और बृहस्पति देव की आपकी जन्म कुंडली में किन किन भावों पर दृष्टि पड़ रही है, किन किन भावों पर दृष्टि प्रभावित हो रही है। क्योंकि देवगुरु बृहस्पति के पास स्पेशल पावर है, ब्लेसिंग है उनकी दृष्टि। जहां उनकी दृष्टि पड़ती है वहां अमृत की प्रसाद होती है। और मेरा अनुभव आप लोगों से यह कह रहा मित्रों साथियों कि बृहस्पति देव, राहु देव और शनिदेव का जो संबंध है जन्म कुंडली में संतुलित हो रहे हैं और राहुदेव शनिदेव को अपना गुरु मानते हैं भाई। 22 अप्रैल 2023 प्रातः 5:14 पर बृहस्पति देव अस्त अवस्था में अश्विनी नक्षत्र में मेष राशि में प्रवेश करेंगे।
1 मई को बृहस्पति देव मेष राशि में उदय होंगे और 21 जून को बृहस्पति देव शुक्रदेव के नक्षत्र भरणी में प्रवेश करेंगे। 4 सितंबर को बृहस्पति देव मेष राशि में वक्री होंगे। 26 नवंबर को पुनः अश्विनी नक्षत्र मेष राशि में वक्री अवस्था में प्रवेश करेंगे और 31 दिसंबर को बृहस्पति देव मार्गी होंगे। 4 सितंबर से लेकर 31 दिसंबर तक बृहस्पति देव वक्री रहेंगे। इसका क्या प्रभाव रहेगा ये मैं वक्री होने के 10 दिन पहले आपको बताऊंगा। आज मैं आपके सामने चर्चा करूंगा, बृहस्पति देव मेष राशि में संचरण कर रहे हैं, राहु से संबंध बनाएंगे। 30 अक्टूबर तक राहु देव मेष राशि में संचरण कर रहे हैं। तो जनरल में देखिएगा, व्यक्तिगत जन्म कुंडली अलग चीज है, लेकिन लगन के हिसाब से, आपकी राशि के हिसाब से 12 राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा, इस विषय के आसपास रहना चाहता हूं। और फिर मैं एक बात जरूर कहूंगा कि बृहस्पति देव का देवाधिदेव शनिदेव के साथ युति संबंध हो रहा है। ये 12 के 12 राशियों के लिए कुछ न कुछ लाभ जरूर देगा। शनिदेव अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में संचरण करे और 30 साल के बाद सबसे सर्वाधिक शुभ अवस्था में शनिदेव का संचरण है। तो जिनकी जन्म कुंडली में शनिदेव निजगत कर्मों की वजह से कहीं थोड़े बहुत प्रतिकूल भी है, तब भी इस समय शनिदेव आपको उत्तम फल प्रदान करेंगे, कुछ न कुछ लाभ जरूर देंगे। बृहस्पति देव देने को तैयार बैठे और शनिदेव का साथ मिल रहा है, तो मैं कहूंगा कि बृहस्पति देव होंगे दातार और शनि करेंगे मालामाल। बृहस्पति देव आपकी खाली झोलियां भरेंगे, आपके कष्ट मिटाएंगे, घर में सुख शांति आएगी, क्योंकि बृहस्पति विद्या, ज्ञान, संतान, परिवार, सुहाग, सुख, धन, सुख समृद्धि के कारक है। साझेदारी में व्यवसाय संबंधी कार्यों का प्रतिनिधित्व करते हैं। और नवग्रह मंडल की बात करूं, गोचर की बात करूं, तो सर्वाधिक प्रभाव शनिदेव और बृहस्पति देव और राहुदेव का रहता है वार्षिक राशिफल में। ये दोनों ही ग्रह अच्छी स्थिति में, पूरे विश्व में अमन, चैन, शांति रहेगी। एक महत्वपूर्ण बात और कहना चाहता हूं कि दोनों ग्रहों की 3 पूर्ण दृष्टियां है। बृहस्पति देव की 5, 7 और 9 है और शनिदेव की 3, 7 और 10 है। मानव जीवन पर देवगुरु बृहस्पति का अपना एक प्रभाव है। जीवन के सुख, स्वास्थ्य, समृद्धि, सकारात्मकता बिना देवगुरु बृहस्पति की कृपा से नहीं मिल सकता। यदि हम लोगों की जन्म कुंडली में बृहस्पति देव अनुकूल है तो हमारी जीवन की गाड़ी सुगमता से अपनों के साथ आगे बढ़ जाएगी, जीवन में अनुकूलता आएगी, जीवन की उत्तरी पटरी पुनः पटरी पर आने लगेगी। 2023 कैरियर, कारोबार, परिवार, स्वास्थ्य, शिक्षा, समाज, राजनीति, सेवा, विवाह, यात्रा, इस हिसाब से यदि शुभ विराजमान तो अनुकूल फल मिलेंगे। कैरियर, कारोबार, शिक्षा संबंधी कार्य में गति आएगी। मित्रों साथियों, राशिफल पे आ रहा हूं, लेकिन याद रखिएगा मूल त्रिकोण राशि में कोई भी ग्रह देवता प्रतिकूल फल प्रदान नहीं करता है। और मेष राशि मंगल देव की मूल त्रिकोण राशि। लेकिन मित्रों साथियों, मैदनी ज्योतिष को ध्यान से समझे, कुछ बातों को समझना बहुत जरूरी। बृहस्पति देव 9वीं और 12वीं राशि के स्वामी और कालपुरुष की कुंडली में धर्म और 12वें भाव का स्वामी, यानी धर्म और व्यय भाव के स्वामी बृहस्पति देव है। सौरमंडल की पहली राशि बृहस्पति देव, उस राशि राहुदेव के साथ संचरण करेंगे। मेष राशि वैदिक ज्योतिष के विद्वानों के फायर साइन है एंड रॉ एनर्जी है, बिखरी हुई एनर्जी है, यानी उस फायर में गहरी सोच नहीं है, बहुत विजन नहीं है। उस राशि में एक विजडम वाले ग्रह का प्रवेश है। धर्म को लेकर पूरे विश्व में क्रांतिकारी संकेत नजर आ रहा है, ऐसी गणना करिए। मेरा अनुभव है, दबाव नहीं है। लेकिन यह भी ध्यान रखिएगा कि राहुदेव अनऑर्थोडॉक्स है, अनकन्वेंशन है, राहुदेव एम्पलीफायर है। रॉ एनर्जी में इन ग्रहों का कॉम्बिनेशन क्रांतिकारी विचारों का संकेत है। विश्व में एक नई धर्म व्यवस्था का संकेत नजर आ रहा है, एक नया रूप हर व्यक्ति के भीतर में धर्म को लेकर एक नई क्रांति का संकेत नजर आ रहा है। ऐसा मेरा अनुभव है, मेरा सोच है, मैं दावे नहीं करता। लेकिन नक्षत्र गणना है कि कहीं न कहीं पुरानी बेड़ियां टूटेगी, पुरानी व्यवस्थाएं टूटेगी पूरे विश्व में, और धर्म के प्रति एक नई जागरूकता आएगी। हाँ, राहुदेव साथ में है और राहुदेव अनऑर्थोडॉक्स है। मैं देश के निर्माणकर्ताओं से मेरा निवेदन जरूर रहेगा कि राष्ट्र हित में शब्दों का चयन अच्छा होना चाहिए। धर्म को लेकर शब्दों का चयन यदि उचित नहीं हुआ तो परेशानियों का संकेत भी है। मैदनी ज्योतिष के अनुसार बहुत सी घटनाओं का संकेत भी नजर आ रहा है। विषय 12 राशियों का है, उस पर मैं कभी और बोलूंगा, लेकिन मैं ये जरूर कहूंगा कि इस समय सनातन संस्कृति, धर्म, मानवीय संवेदनाओं को समझना बहुत जरूरी होगा। शासन इसको लेकर बहुत सतर्क रहेगा और शासन भारतीय संस्कृति को कैसे बढ़ावा मिले पूर्ण प्रयास करेगा, क्योंकि बृहस्पति देव ये उन्हें करने के लिए मजबूर भी करेंगे, क्योंकि बृहस्पति देव का प्रभाव है कि धर्म की ज्योत फलेगी, धर्म प्रभावशाली रहेगा। हाँ, राहुदेव साथ में है और फायर के साइन में है, रॉ फायर है, तो शब्दों का चयन शालीनतापूर्वक देश निर्माणकर्ताओं को जरूर रखना चाहिए। लेकिन ये 12 राशियों पर क्या प्रभाव डालेगा, इस विषय पर आ रहा हूं कि 12 राशियों पर बृहस्पति देव का ये 12 साल के बाद मूल त्रिकोण राशि मेष, मंगल की मूल त्रिकोण राशि मेष में बृहस्पति देव का प्रवेश क्या प्रभाव डालेगा? याद रखिएगा मित्रों और साथियों, व्यक्तिगत जन्म कुंडली को देखने के लिए आपके सभी ग्रहों को भी देखा जाता है, लेकिन लगन और राशि के हिसाब से बहुत हद तक ये बातें आपके लिए सटीक रहेगी। ये जो राशिफल है आपके नाम राशि आपके लगन के आधार पर भी है, आप लगन से भी देख सकते हैं और राशि से भी देख सकते हैं, लेकिन सटीक राशि पर आता है। उसके साथ साथ ये जो राशिफल है पुरुषों के लिए भी है, महिलाओं के लिए भी, बुजुर्गों के लिए, बच्चों के लिए भी है। और विचार मेरे हैं और मैं प्रजापिता ब्रह्मा नहीं हूं, न मैं हथेली में सरसों उगाता हूं, मैं अपना अनुभव रखता हूं राष्ट्रहित में। मानो न मानो यह आपकी मर्जी, और सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपके पास था, आपके पास है और आपकी के पास रहेगा, मैं हमेशा कहता हूं। अब मैं जो राशि चक्र की चौथी राशि है, यानी भचक्र की चौथी राशि यानी कर्क राशि की बात करूंगा कि कर्क राशि वालों के लिए बृहस्पति देव का मेष राशि में संचरण का क्या प्रभाव रहेगा। 12 साल के बाद बृहस्पति देव मंगल देव की मूल त्रिकोण राशि मेष में संचरण कर रहे हैं, तो कर्क राशि के ऊपर क्या प्रभाव रहेगा? कामकाज को लेकर, नौकरी को लेकर, व्यवसाय को लेकर, परिवार को लेकर, जीवन साथी को लेकर, स्वास्थ्य को लेकर, यात्राओं को लेकर, एजुकेशन को लेकर, युवाओं और विद्यार्थियों को लेकर कैसा रहेगा ये बृहस्पति देव का राशि परिवर्तन। मित्रों और साथियों, कर्क राशि वालों के लिए बृहस्पति देव छठे और नवम भाव के स्वामी होकर दसम भाव में राहुदेव, बुधदेव और सूर्यदेव के साथ विराजमान है। बृहस्पति देव की पंचम पूर्ण दृष्टि धन भाव यानी दूसरे भाव पर विराजमान उनकी मित्र राशि सिंह पर है और सप्तम पूर्ण दृष्टि चतुर्थ भाव में तुला राशि पर है और नवम दृष्टि छठे भाव में स्वराशि धनु के ऊपर है। दसम भाव आपका कर्म है, आपका कैरियर है, आपकी नौकरी, आपका लक्ष्य है, आपके पिता का जानकारी है। तो गणनाएं इस बात का संकेत है कि कामकाज को लेकर, जॉब को लेकर, व्यवसाय को लेकर कर्क राशि वाले बृहस्पति देव के इस राशि परिवर्तन का लाभ अच्छा उठाएंगे, भाग्यशाली रहेंगे। भाग्य स्थान का स्वामी कर स्थान में अति लाभकारी संकेत दे रहा है। जॉब परिवर्तन, इंक्रीमेंट में वृद्धि, देश विदेश से मल्टीनेशनल संबंध कंपनियों से, यानी राहुदेव विदेशों से धन प्राप्ति का प्रबल संकेत दे रहे हैं। भागदौड़ मेहनत है, परिश्रम है, और इस भागदौड़, इस मेहनत, इस परिश्रम का रंग ही कुछ और होगा। अनावश्यक कारोबारी परेशानी से मुक्ति मिलेगी, कारोबार में मनोनुकूल सफलता मिलेगी, रोजगार के एक से अधिक साधन उपलब्ध होंगे और देश विदेश से नए लाभकारी कारोबारी संबंध बनेंगे। आर्थिक धनकोष में वृद्धि होगी, बड़ों की मदद से चल और अचल संपत्ति की प्राप्ति का योग, कोर्ट कचहरी के मसले हल होंगे, कानूनी मामलों में आप विजय होंगे और यदि आप नौकरी में तो आपका वर्चस्व बढ़ेगा और अधिकारी एवं वरिष्ठ अधिकारियों से पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा।
राजनीतिक शौहरत और सफलता का पूर्ण संकेत। नौकरी में मनोनुकूल स्थान परिवर्तन और प्रमोशन की भी प्रबल संभावना नजर आ रही। और बृहस्पति देव की पंचम दृष्टि धन भाव पर है, कैरियर संबंधी परेशान से मुक्ति मिलेगी। सरकारी और गैर सरकारी नौकरी में आप है तो आपका मनोनुकूल प्रमोशन, स्थानांतरण, साथ ही आर्थिक सुदृढ़ता भी बढ़ेगी। आप व्यवसाय में तो व्यवसाय में सफलता मिलेगी, लाभ मिलेगा, मार्केट में आपकी साख मिलेगी, मान सम्मान और यश बढ़ेगा। बृहस्पति देव की सप्तम दृष्टि चतुर्थ भाव यानी सुख भाव पर है, माता का भाव है, जनता का भाव है, आपकी प्रॉपर्टी है, आपके निजी संबंध है, आपका निजी प्लेजर है। आप राजनीति में तो आपको यश और कीर्ति में बढ़ोतरी होगी। देवगुरु गुरु बृहस्पति की नवम पूर्ण दृष्टि छठे भाव पर है, शत्रु पक्ष से छुटकारा मिलेगा। राजनीतिक और सामाजिक अनुकूल स्थितियां बनेगी और ये आपके लिए लाभदायक रहेगी। आर्थिक पक्ष बड़ा सुदृढ़ रहेगा, अधिकारी वर्ग का सहयोग अच्छा मिलेगा। नौकरी में मनोनुकूल स्थानांतरण, परिवर्तन, पदोन्नति के अवसर मिलेंगे। आय के एक से अधिक साधनों बदले रोजगार के साधनों में वृद्धि की धन पक्ष बड़ा मजबूत होगा। मनोनुकूल कार्य बनेंगे, सफलता के अच्छे मौके मिलेंगे। मनो अभिलाषाओं की पूर्ति के साथ साथ कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय में सुव्यवस्थित वातावरण रहेगा, जिससे आपको आर्थिक लाभ बढ़ेगा। मैं धन संबंधी मसलों की बात करूं तो कर्क राशि वाले बृहस्पति देव के इस राशि परिवर्तन से धन संबंधी मामलों को लेकर सहज और स्वाभाविक महसूस करेंगे। एक से अधिक आर्थिक स्रोतों में वृद्धि होगी, आर्थिक पक्ष लाभदायक इंप्रूवमेंट रहेगा, किया गया निवेश अच्छा लाभ देगा, चल अचल संपत्ति की प्राप्ति के अच्छे, कई अलग अलग स्तरों से धन प्राप्ति के अवसर मिलेंगे, नए कार्य की शुरुआत के अवसर मिलेंगे, धन की रुकावट दूर होगी, कहीं रुका हुआ डूबा हुआ धन मिलेगा। और 30 अक्टूबर के बाद बृहस्पति देव की कृपा अनवरत आपके ऊपर बरसेगी और आर्थिक पक्ष, चाहे वो कामकाज हो, चाहे कारोबार हो, चाहे नौकरी हो, चाहे व्यवसाय हो, चारों ओर आपको सफलता, खुशी और लाभ के अच्छे मौके मिलेंगे। रोजगार के साधन उपलब्ध होंगे, आर्थिक स्रोतों में वृद्धि होगी, देश विदेश से मनोनुकूल लाभदायक नए कार्य संबंध बनेंगे और धन का जो फ्लो है वो बड़ा अच्छा रहेगा। बात परिवार की करूं तो बृहस्पति की सप्तम दृष्टि सुख भाव यानी चौथे भाव पर, और चौथा भाव आपका अपना परिवार है, आपका निजी सुख है, आपका निजी प्लेजर है, आपका प्लॉट है, आपका घर है, आपका मकान है, आपकी गाड़ी है, ये आपके अपने चौथे घर से प्राप्ति होती है। तो चतुर्थ भाव पर सप्तम दृष्टि बृहस्पति को देखना इस बात का संकेत है कि पारिवारिक मसले हल होंगे, पारिवारिक परेशानी से मुक्ति मिलेगी, परिवार में खुशियों का वातावरण रहेगा, मांगलिक और धार्मिक कार्य संपन्न होंगे, पारिवारिक परेशानी से मुक्ति होगी। देवगुरु बृहस्पति पारिवारिक और सामाजिक सौहार्दपूर्ण वातावरण बनाने में पूर्ण आपको सहयोग देंगे। चल अचल संपत्ति की प्राप्ति का प्रबल योग, क्योंकि चौथा घर आपकी प्रॉपर्टी है, आपका प्लॉट, आपकी गाड़ी, आप भूमि, भवन, वाहन का सुख भी लाभ खरीद सकते हैं, प्लॉट, नई गाड़ी खरीद सकते हैं, घर में नया रिनोवेशन भी कर सकते हैं। मैं जीवन साथी की बात करूं, वैवाहिक जीवन की बात करूं, निजी संबंधों की बात करूं, तो वैवाहिक जीवन के लिए बृहस्पति देव का ये संचरण बड़ा उत्तम रहेगा। निजी संबंधों में प्रगाढ़ता आएगी, निजी संबंध विवाह में परिवर्तित होंगे, विवाह संबंधी मसले हल होंगे, विवाह में आ रही अनावश्यक बाधा, परेशानी और कष्टों से छुटकारा मिलेगा। पति पत्नी में रिश्तों में प्रगाढ़ता आएगी, वैवाहिक जीवन की अनावश्यक चुनौती से छुटकारा मिलेगा। और ध्यान रखिएगा, कर्क राशि वालों के लिए अष्टम ढैया है। इस समय शनिदेव और बृहस्पति देव का त्रिकादश संबंध 11:45 बहुत लाभ मिलेगा, चाहे वो कारोबार में हो, चाहे नौकरी में हो, चाहे व्यवसाय में हो, धन आपके पास आएगा और ढैया से भयभीत होने की कहीं आवश्यकता ही नहीं। शनिदेव का बृहस्पति देव से संबंध अष्टम भाव से संबंधित कष्टों और परेशानियों में कमी लाएगा। चीर प्रतिशत अभिलाषाओं की पूर्ति होगी, यानी जो इंतजार पुराना था अपनी इच्छाओं को पूरा करने का, वो इच्छाएं पूरी होगी। नए मेहमान के आगमन की पदचाप सुनाई दे रही, यानी घर में संतान संबंधी खुशी के संकेत नजर आ रहे हैं। व्यवसाय में पार्टनर के साथ बहुत अच्छा सा एडजस्टमेंट रहेगा, दाम्पत्य सुख अनुकूल रहेगा, जीवन साथी का पूर्ण सुख मिलेगा। घर में शुभ और मांगलिक कार्य संपन्न होने से घर परिवार का वातावरण खुशियों से भरा रहेगा। आप युवा हैं, आप विद्यार्थी हैं, युवा और विद्यार्थियों को कैरियर और एजुकेशन कामकाज को लेकर अच्छा मौका मिलेगा, लेकिन सब एजुकेशन में और कैरियर में सफलता के लिए कड़ी मेहनत, कठिन परिश्रम, संघर्ष करना पड़ेगा। थाली में परोस कर नहीं मिलेगा, ध्यान देना होगा। और बहुत ज्यादा जरूरी नहीं है तो कामकाज का परिवर्तन नहीं करें, स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी का परिवर्तन नहीं करें, इससे आपकी पढ़ाई प्रभावित हो सकती है। युवा वर्ग को व्यवसाय और नौकरी में कड़ी मेहनत, कठिन परिश्रम करना और कड़ी मेहनत कठिन परिश्रम का पूर्ण लाभ आपको मिलेगा। मेहनत करिएगा, परिश्रम करिए, परिश्रम और मेहनत का पूर्ण फल यहाँ शनिदेव भी देंगे, बृहस्पति देंगे, राहुदेव भी देंगे। आपकी कार्यशैली की वजह से आपका परिवार आपको सपोर्ट नहीं कर पाएगा और परिवार साथ नहीं होने के कारण मनोबल कमजोर रहेगा और आर्थिक परेशानियां आ सकती है। आप चाहते हैं कि कारोबार में और अधिक सफलता मिले, धन मिले, तो परिवार आपके साथ खड़ा रहे, समझौतेवादी नीति अपनाइएगा, धैर्य से काम ले, तनाव से बचेगा। लेकिन ये सारी समस्या 30 अक्टूबर तक है। 30 अक्टूबर के बाद में संपूर्ण परेशानी से आपको मुक्ति मिलेगी। कैरियर, कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय में अच्छे अवसर मिलेंगे। लॉ, मेडिकल, कंप्यूटर, आयुर्वेद में मौका मिलेगा अच्छा। उच्च शिक्षा के क्षेत्र में लाभ के अच्छे मौके मिलेंगे। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से थोड़ी सी सावधानी का संकेत नजर आ रहा है। खान पान में स्वच्छता बरतें, पेट संबंधी बीमारी न हो इस बात का ध्यान रखें।
एसिडिटी, गैस, ये आपको तकलीफ दे सकते हैं, लापरवाही नहीं करें। समय समय पर डॉक्टर चिकित्सा ले और दवा ले जरूर ले। विशेष रूप से 22 अप्रैल से 4 सितंबर के बीच में परिवार के वयोवृद्ध सदस्य पिता या स्वयं का स्वास्थ्य प्रभावित हो सकता है, सावधानी बरतें। बृहस्पति का ये राशि परिवर्तन यात्राओं के संकेत दे रहा है। कारोबार से की गई यात्राओं में कठिन परिश्रम और संघर्ष का पूर्ण लाभ मिलेगा। यात्राएं शुभ रहेगी और यात्राओं में सजग रहने की बहुत ज्यादा आवश्यकता महसूस होगी। न माना रहे। अब मैं कुछ विशेष बातों की चर्चा करूंगा। कर्क राशि वालों, प्रत्येक कार्य को धैर्य और संयम से करिएगा। एक कदम के बाद दूसरा कदम उठाइए तो सफलता मिलेगी, अन्यथा हानि है। जल्दबाजी में स्वयं की संतुष्टि को देखना आपके लिए नुकसानदायक है। खाली आप अपना ही भला और संतुष्टि सोचेंगे तो नुकसान हो जाएगा। जल्दबाजी में निर्णय नहीं ले। पारिवारिक संतुष्टि को देखना बहुत जरूरी है, क्योंकि जल्दबाजी में कोई भी आप कार्य करेंगे कार्य में सफलता नहीं मिलेगी। परिवार के वयोवृद्ध सदस्यों को लेकर, स्वास्थ्य को लेकर लापरवाही नहीं बरते। और ऑफिस में आपके साथ जो लोग काम कर रहे हैं उनके साथ विशेष ध्यान रखें कर्मचारियों का, आपके लिए बहुत जरूरी। तो ये था बृहस्पति देव का मेष राशि में संचरण, कर्क राशि पर प्रभाव। मित्रों साथियों, ये संपूर्ण राशिफल नक्षत्र गणनाओं के आधार पर मेरा निजी आंकलन था और मेरा दबाव किसी पे रहता नहीं है। मैं हमेशा निवेदन करता हूं कि न भय, न भ्रम, न भ्रांति, न विवाद, न तर्क, सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपके पास था, आपके पास है और आप ही के पास रहेगा। मानो न मानो ये आपकी मर्जी है, मैंने कभी दबाव नहीं दिया। हाँ, आंकलन मेरा था और मेरे से कोई भूल हो गई हो तो विनम्र भाव से दोनों हाथ जोड़कर आपको से मैं क्षमा मांगता हूं। आप सुखी रहे, आप स्वस्थ रहे, समृद्धिशील रहे। शनिदेव के चरणों में मेरी प्रार्थना। ओम नमो नारायण। अब आप कहेंगे साहब की उपाय क्या करें, तो कर्क राशि वालों, ये पूरे साल ओम ग्राम ग्रीम ग्राम श गुरुवे नमः बृहस्पति देव का बीज मंत्र का जाप करिएगा। यदि आपको धन चाहिए, कारोबार में सफलता चाहिए, नौकरी में सफलता चाहिए, उसके साथ एक माला ओम प्राम प्रीम प्राम श शनिश्चराय नमः प्रत्येक महीने में प्रदोष काल में रुद्राभिषेक जरूर करें। पक्षियों को सतनाजा डालना बड़ा शुभ रहेगा। चींटियों को आटा में शक्कर बुरा में लेकर डालना शाम के समय उत्तम लाभ का संकेत दे रहा है। सोमवार के दिन श्रद्धानुसार कच्चे चावल किसी गरीब निर्धन वयोवृद्ध सदस्य को दान में देने के बाद श्रद्धानुसार गुड़ गाय को खिलाइएगा। कैरियर, कारोबार, नौकरी में सफलता मिलेगी। यदि कामकाज में, कारोबार में, नौकरी में, व्यवसाय में, समाज में, परिवार में अनावश्यक उठापटक, परेशानी और कष्ट है तो दो मुखी रुद्राक्ष दो दाने, तीन मुखी रुद्राक्ष एक दाना, पांच मुखी रुद्राक्ष एक दाना और 12 मुखी रुद्राक्ष एक दाना गले में धारण करना उत्तम रहेगा। नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि दाती महाराज गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं।
हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है। और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। 30 सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है दाती महाराज, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें दाती महाराज के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है, लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि दाती महाराज के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।